नमस्कार दोस्तों, Radiography Simplified में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है x-ray beam restrictor. आज का टॉपिक है x-ray beam restrictor और आज हम ये भी जानेंगे ये कितने प्रकार के होते हैं। So let's start with the definition first. X-ray beam restrictor is a device that is attached to the opening in the X-ray tube housing to regulate the size and shape of X-ray beam. देखिए, x-ray beam restrictor एक device होता है जो x-ray tube housing की ओपनिंग के साथ अटैच होता है। ये बेसिकली x-ray beam की शेप और साइज़ को रेगुलेट करता है। अगर हम इसकी टाइप की बात करें तो ये बेसिकली तीन तरह के होते हैं, aperture diaphragm, cone and cylinder and collimator. Aperture diaphragm simplest beam restrictor होते हैं, जबकि collimator को बेस्ट बीम restrictor माना जाता है। इससे पहले कि मैं आपको इन तीनों के बारे में डिटेल में समझाऊं, मैं आपको penumbra के बारे में थोड़ा बताना चाहता हूं। See, before we discuss type of uh, beam restrictor, it is very important for us to know what is penumbra. So let us start with the definition first. The area of film that represents the image of an object is called umbra, a complete shadow, and area around the umbra is known as penumbra or partial shadow. It represents the zone of unsharpness along the edges of the images. Larger it is, less sharp the image will be. इस बात को समझने के लिए आपको इस डायग्राम को समझना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं ये फोकल स्पॉट है और आप जानते हैं फोकल स्पॉट पिन पॉइंट नहीं होता, इसकी एक स्पेसिफिक डायमेंशन और शेप होता है। और जो एक्सरे प्रोड्यूस होते हैं वो पॉइंट सोर्स नहीं होता, जबकि वो इंटायर सरफेस से एक्सरे प्रोड्यूस होते हैं। और जो हमें इमेज मिलती है सेंटर में, वो यहाँ पर जो फोकल स्पॉट होता है वो पूरी तरह से एक्सपोज होता है। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर मैक्सिमम x-ray radiation स्ट्राइक करता है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर एक कंप्लीट शेडो देखने को मिलती है, जिसको हम अम्ब्रा कहते हैं। जबकि इसके पेरिफेरी में radiation बहुत कम मात्रा पे गिरते हैं, इसीलिए हमें यहाँ पर पार्शियल शैडो देखने को मिलती है, जिसको हम penumbra कहते हैं। देखिए, Radiography में penumbra image की क्वालिटी को डिग्रेड करता है। जितना ज़्यादा penumbra होगा उतनी ज़्यादा आपको इमेज में अनशार्पनेस देखने को मिलेगी और साथ-साथ image contrast भी कम होगा। इसीलिए Radiography में penumbra को कम से कम रखना चाहिए।
Penumbra किन फैक्टर पर डिपेंड करता है उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं। अगर एपरेंट फोकल स्पॉट ज़्यादा होगा तो आपको ज़्यादा penumbra देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपको image contrast कम देखने को मिलेगा और साथ साथ आपको अनशार्प इमेज मिलेगी। अगर आप सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को बढ़ाते हैं तो आपको penumbra कम देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से image contrast बढ़ेगा और आपको शार्प इमेज देखने को मिलेगी। अगर आप ऑब्जेक्ट टू फिल्म डिस्टेंस को बढ़ाते हैं तो penumbra भी बढ़ेगा और आपको इमेज जो contrast होगा वो भी कम हो जाएगा और आपकी जो इमेज होगी वो भी अनशार्प देखने को मिलेगी। penumbra को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने गत्ते का cylinder बनाया है, जिसमें से मैं आपको मोबाइल की लाइट को पास करके दिखाऊंगा। चलिए देखते हैं क्या होता है। जैसे ही मैं लाइट को पास करता हूं तो आप देख सकते हैं सेंटर में एक कंप्लीट शेडो है जिसको हम अम्ब्रा कहते हैं और उसके आसपास जो पार्शियल शेडो है उसे हम penumbra कहते हैं। चलिए शुरुआत aperture diaphragm से करते हैं। ये सिंपलेस्ट बीम रिस्ट्रिक्टर होता है। ये बेसिकली एक शीट होती है लाइट की जिसके सेंटर में एक होल होता है। X-ray tube की जो exit window होती है उसमें एक एक्सटेंशन दिया होता है जिसमें हम इसको अटैच करते हैं। होल का जो शेप साइज़ होता है वो डिसाइड करता है कि x-ray beam की शेप साइज़ क्या होगी या एक्सरे फील्ड की शेप साइज़ क्या होगी। अगर Advantage की बात करें तो लाइट सॉफ्ट होता है, इसको ईजिली अल्टर कर सकते हैं in different shape and size to get different field size. It also had disadvantage, it produces fairly large penumbra at the periphery of X-ray beam. Width of the penumbra can be reduced by positioning the aperture diaphragm as far as away from the X-ray tube target. इसका सबसे बड़ा Disadvantage होता है कि एक large penumbra को प्रोड्यूस करता है at the periphery of the X-ray beam. अगर आप चाहते हैं कि penumbra का साइज़ कम हो तो आपको aperture diaphragm को टारगेट से थोड़ा दूर प्लेस करना पड़ेगा। चलिए इसको डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि aperture diaphragm का यूज़ करने से हमें फेयरली large penumbra देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं इस डायग्राम में हम aperture diaphragm को यूज़ कर रहे हैं और ये फोकल स्पॉट है। फोकल स्पॉट पिन पॉइंट नहीं होता, इसकी स्पेसिफिक एक डायमेंशन होती है, शेप होती है और ये हर जगह एक्सरे को प्रोड्यूस करता है। इसकी हर सरफेस से एक्सरे निकलते हैं। सेंटर में ये फोकल स्पॉट पूरा एक्सपोज होता है, इसका मतलब ये यहाँ पर मैक्सिमम एक्सरे गिरते हैं, इसीलिए हमें यहाँ पे कंप्लीट शेडो देखने को मिलती है, इसको हम अम्ब्रा कहते हैं। लेकिन पेरिफेरी में यहाँ पर बहुत कम एक्सरे गिरते हैं, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर एक पार्शियल शेडो देखने को मिलती है, जिसको हम penumbra कहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि penumbra का साइज़ कम हो, जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें penumbra का साइज़ ज़्यादा है, तो हमें कुछ अल्ट्रेशन करने होते हैं। यहाँ हमें aperture diaphragm को टारगेट से थोड़ा दूर रखना होता है। इससे आप देखेंगे कि जो penumbra का साइज़ है वो रिड्यूस हो गया है।
Second is cone and cylinder. The flare shape of cone has ideal geometric configuration but greater penumbra. Cone की ज्योमेट्रिक कॉन्फ़िगरेशन जो होती है वो आइडियल होती है फॉर Radiography, लेकिन जो फ्लेयर शेप होता है कोन का उसकी वजह से हमें ग्रेटर penumbra देखने को मिलता है। In cylinder X-ray restriction take place at far end of barrel, therefore less penumbra. May be equipped with extension to increase their length for better beam restriction. देखिए cylinder में x-ray beam का रिस्ट्रिक्शन बैरल के फार एंड में होता है, इसीलिए हमें यहाँ पर कम penumbra देखने को मिलता है। कभी-कभार इसकी लेंथ को बढ़ाने के लिए इसमें एक्सटेंशन का प्रयोग किया जाता है ताकि बीम का रिस्ट्रिक्शन और अच्छे तरीके से हो। इनका प्रयोग वहाँ किया जाता है जहाँ पे हमें हाईली कोलिमेटेड x ray की रिक्वायरमेंट होती है, like doing x-ray of mastoid, sella, TM joint. अगर हम लिमिटेशन की बात करें तो सबसे बड़ा जो लिमिटेशन है यहाँ पर फील्ड साइज़ है, क्योंकि Radiography में हमें डिफरेंट फील्ड साइज़ चाहिए होते हैं। जैसे कि अगर आप एब्डोमेन का x ray कर रहे हैं तो आपको लार्ज फील्ड साइज़ की रिक्वायरमेंट होती है। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसके अंदर होती है इनको बार-बार चेंज करना पड़ता है, जो थोड़ा सा इनकन्वीनियंट है। आप डायग्राम में देख सकते हैं ये कोन है और ये कोन की बेस प्लेट है जो बीम restrictor का काम करती है। कोन का फ्लेयर काफ़ी बड़ा होता है जिसकी वजह से हमें यहाँ पर large penumbra देखने को मिलता है। इसके विपरीत cylinder के अंदर जो बीम रिस्ट्रिक्शन जो होता है वो बैरल के फार एंड पे होता है, इसीलिए हमें यहाँ पर लेस penumbra देखने को मिलता है। थर्ड is collimator. ये बेस्ट x-ray beam restrictor होता है। ये x-ray tube हाउसिंग की एग्जिट विंडो से अटैच होता है। अगर हम कंस्ट्रक्शन की बात करें तो it has two set of shutters जो बीम की डायमेंशन को तय करते हैं और ये एक यूनिट के रूप में मूव करते हैं। इसमें जो सेकंड शटर होता है वो फर्स्ट शटर की बनाई हुई penumbra को क्लीन अप करता है। Each shutter is consist of four or more light plates moving as independent pair. When shutter are closed, they meet at the center. X-ray field is illuminated by the light beam from the light bulb in the collimator. A mirror is mounted in the path of X-ray beam at an angle of 45. The target of the X-ray tube and the light bulb should be at the same distance from the center of the mirror. A cross line on the thin sheet of plexiglass mounted on the end of collimator identify the center of the X-ray field.
देखिए, collimator में एक लाइट बल्ब होता है जो एक्सरे फील्ड को इल्यूमिनेट करता है। यहाँ एक मिरर भी होता है जिसकी प्लेसमेंट 45 डिग्री पर होती है in the path of x-ray beam. यहाँ एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, x-ray tube का टारगेट और बल्ब की जो प्लेसमेंट होती है वो मिरर के सेंटर से इक्विडिस्टेंस पर होनी चाहिए। Collimator के एंड पर एक थिन शीट होती है प्लेक्सी ग्लास की, जिसमें एक क्रॉस लाइन होती है जो एक्सरे फील्ड के सेंटर को आइडेंटिफाई करने में हमारी मदद करती है। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं ये collimator है और collimator में दो शटर होते हैं। सेकंड शटर पहले शटर के बनाए गए penumbra को क्लीन अप करता है। अगर मैं इस डायग्राम को मैग्नीफाई करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं एस वन पहला शटर है, एस टू सेकंड शटर है, एस टू एस वन के बनाए गए penumbra को क्लीन अप करता है। ये collimator के शटर हैं जो इंडिपेंडेंट पेयर के रूप में मूव करते हैं और जब ये क्लोज होते हैं तो एक्सरे फील्ड के बिल्कुल सेंटर में आके मिलते हैं। ये डायग्राम आपको collimator के इंटरनल स्ट्रक्चर को बताएगा। आप डायग्राम में देख सकते हैं ऊपर x-ray tube टारगेट है, उसके नीचे फिल्टर है जो सॉफ्ट radiation को रिमूव करता है। इसके अलावा we have a light bulb here और यहाँ पे एक मिरर भी होता है जिसकी प्लेसमेंट 45 डिग्री होती है in the path of x-ray beam. देखिए, अगर आप चाहते हैं एक्सरे फील्ड का कॉन्फ़िगरेशन सही हो तो उसके लिए बल्ब और टारगेट का प्लेसमेंट मिरर के सेंटर से इक्विडिस्टेंस पर होना बहुत ज़रूरी है। If we talk about advantage of collimator, the biggest advantage is that they provide infinite variety of rectangular field size, and you know in radiography we need different field size whether we are doing X-ray of abdomen or doing collimated TM joint view. Secondly, light beam show the center and the exact configuration of X-ray field. देखिए, लाइट बीम एक्सरे फील्ड का सेंटर और उसका एग्जैक्ट कॉन्फ़िगरेशन बताती है। PBL stands for Positive Beam Lightning Device. It is also known as Automatic Light Localized Variable Aperture Collimator. देखिए, ये बिल्कुल सेम होता है एक नॉर्मल collimator की तरह, बस फ़र्क इतना ही होता है कि यहाँ पे जो शटर होते हैं वो मोटर ड्रिवन होते हैं। जैसे ही आप कैसेट को बकेट ट्रे में प्लेस करते हैं तो बकेट ट्रे में लगे हुए सेंसर कैसेट की साइज़ और अलाइनमेंट को आइडेंटिफाई करते हैं और इस इंफॉर्मेशन को collimator के मोटर तक भेजते हैं। मोटर शटर को इस तरीके से प्लेस करते हैं so that it exactly matches the size and shape of the film being use.
It must be accurate to within 2% of the source to image distance. A perfectly aligned collimator will leave a unexposed border on all the side of developed radiographic film. Beam restriction के प्रोसेस को हम कॉलिमेशन भी कहते हैं। चलिए थोड़ा इसके बारे में ही पढ़ लेते हैं। देखिए, जब हम कॉलिमेशन को बढ़ाते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि हम फील्ड साइज़ को कम कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर फील्ड साइज़ रिड्यूस हो रहा है तो वॉल्यूम ऑफ एरिया इरेडिएटेड भी कम होगा, जिसकी वजह से कम scattered radiation प्रोड्यूस होंगे। क्योंकि यहाँ पर scattered radiation कम प्रोड्यूस हो रहे हैं तो patient की जो एक्सपोजर डोज है वो भी घट जाएगी। यहाँ पर कम scattered radiation प्रोड्यूस होने की वजह से हमें image contrast काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि image contrast अच्छा है तो हमें अच्छी क्वालिटी की इमेज मिलेगी। लेकिन कॉलिमेशन को बढ़ाने से डेंसिटी पर उल्टा प्रभाव पड़ता है, डेंसिटी कम हो जाती है। यदि हम कॉलिमेशन को घटाते हैं तो फील्ड साइज़ बढ़ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ एरिया इरेडिएटेड भी बढ़ जाएगा और हमें ज़्यादा scattered radiation देखने को मिलेगा। क्योंकि ज़्यादा scattered radiation प्रोड्यूस हो रहा है तो patient की एक्सपोजर डोज भी बढ़ जाएगी। स्कैटर्ड ज़्यादा प्रोड्यूस होने की वजह से image contrast घटेगा और हमें लो क्वालिटी का x-ray देखने को मिलेगा। लेकिन कॉलिमेशन को कम करने की वजह से डेंसिटी बढ़ जाएगी। बस यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे channel को ज़रूर subscribe कीजिए, bell icon को दबाना मत भूलेगा ताकि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thanks for watching. जय हिंद।